बैंकिंग सेक्टर के अंदर यदि हम छोटे और मझोले बैंकिंग की बात करते हैं तो UCO Bank एक अच्छा बैंक है। UCO Bank सरकारी बैंक है और इंडिया की फाइनल फॉर्च्यून्स में एटीएथ रैंक पे आता है। UCO Bank के अंदर हम देखें तो इसमें फोर्टी एट रुपीज़ के इसके हाई से इसमें अभी जो करंट प्राइस है थर्टी फाइव रुपीज़ का, यानी करीब करीब तेरह रुपये की इसके अंदर करेक्शन आ चुकी है। और मेरा ये मानना है कि अब इसके अंदर एक नई फ्रेश बाइंग आनी चाहिए। शेयर में अच्छी करेक्शन हो चुकी है क्योंकि ओवरऑल जो इंटरनेशनल सिनेरियो है उसमें जो मार्केट का सिनेरियो है वो नेगेटिव है और उसमें अच्छी करेक्शन हो चुकी है। तो आज के इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे UCO Bank के अंदर हमें क्या इस समय एंट्री करनी चाहिए या नहीं, और यदि करनी चाहिए तो हमें किस लेवल पर इसमें एंट्री करनी चाहिए, या यदि हम इसमें एक एंट्री कर चुके हैं तो हमारा स्टॉप लॉस क्या होना होगा। यदि आप मेरे चैनल नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक, जहां हम आज एनालाइज करेंगे UCO Bank को। UCO Bank का ये एक डेली चार्ट है। डेली चार्ट में हम देख रहे हैं कि UCO Bank अपना जो हाई था इसका forty eight rupees eighty forty five पैसे का ये था एटीन सितंबर को, वहाँ से इसमें अच्छी खासी करेक्शन हो चुकी है और शेयर अभी thirty five rupees thirty twenty five पैसे के रेंज पर ट्रेड कर रहा है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा इसको बैक में जाते हैं और हम देखेंगे कि एट एट अगस्त को शेयर का प्राइस था ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का, और यहाँ से अगर मैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ तो हम देखेंगे कि शेयर में बहुत अच्छी इसके अंदर एक रैली देखी गई थी और शेयर सत्ताईस रुपये बढ़ता हुआ फोर्टी एट रुपीज़ तक भागा था, यानी कि इक्कीस रुपये की इसके अंदर अच्छी खासी रैली देखी गई थी। वो भी हम देखेंगे एट अगस्त से लेकर के एटीन सितंबर तक, तो लगभग डेढ़ महीने के अंदर शेयर जो था वो अपने ट्वेंटी सेवन रुपीज़ से बढ़कर के फोर्टी एट रुपीज़ तक पहुंच गया था। उसके बाद शेयर में एक गिरावट देखी गई है। साथ ही इसका जो आ, हम देख रहे हैं कि जो इसमें इंटरनेशनल प्रेशर जो है पूरे इंटरनेशनल मार्केट में पड़ रहा है, क्योंकि जो आ, अभी हमने देखा है कि पीछे रसिया और यूक्रेन का कन्फ्लिक्ट हुआ था और अब एक फ्रेश जो कन्फ्लिक्ट है वो फ़िलिस्तीन और इसराइल का है, तो इसका इम्पैक्ट पूरी मार्केट में दिखाई दे रहा है। इंटरनेशनल मार्केट में भी इसका पूरा प्रेशर दिख रहा है और पूरी मार्केट जो है उसमें गिरावट देखी गई है। साथ ही UCO Bank के अंदर भी एक क्लियर गिरावट देखी गई है, लेकिन शेयर काफ़ी करेक्ट हो चुका है अपने हाई से और नीचे पहुंच चुका है अपने थर्टी फाइव रुपीज़ पर, यानी कि शेयर में काफ़ी करेक्शन हो चुकी है। और मेरा ये मानना है कि अब इसमें एक नई फ्रेश बाइंग आनी चाहिए। अगर आप अभी इस पे ऑलरेडी हैं तो मेरा मानना है कि आप thirty three rupees eighty five का इसके अंदर एक स्टॉप लॉस लेके चलिए और इसमें आपको एक नई एंट्री करते हैं तो आने वाले समय में आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है। UCO Bank NSE और BSE दोनों ही स्टॉक एक्सचेंज के अंदर रजिस्टर है। मार्केट कैप्चरिंग है forty two thousand two five two point five one crore की। एक साल के अंदर शेयर अपने बारह रुपये छत्तीस पैसे के लो से बढ़ता हुआ फोर्टी एट रुपीज़ फिफ्टी पैसे तक पहुंचा था, यानी कि जो शेयर था वो काफ़ी अच्छा रिटर्न उसने अपने शेयर होल्डर को दिया है, लगभग वन सेवेंटी फाइव परसेंट का रिटर्न शेयर होल्डर को दिया है एक साल के अंदर।
करंट में शेयर का प्राइस है thirty five rupees thirty three पैसे का और वॉल्यूम बहुत अच्छी है शेयर के अंदर। शेयर का पी रेशो है twenty three point five three, यानी कि अच्छा पी रेशो है। जनरली ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव तक का पी रेशो एक अच्छा पी रेशो आ जाता है। अर्निंग पर शेयर है वन पॉइंट फाइव सिक्स की, सेल है five two two three point nine two की और जो फेस वैल्यू है वो है दस रुपये की शेयर की। एक साल के सिनेरियोज को हम देखें तो जो शेयर का प्राइस था सेवन ट्वेंटी सेवन अक्टूबर को, ट्वेंटी सेवन अक्टूबर ट्वेंटी टू को शेयर का प्राइस था तेरह रुपये छब्बीस पैसे और यहाँ से शेयर अपने बढ़ता हुआ हाई पर पहुंचा था forty eight rupees forty eight पैसे का, ये था एटीन सितंबर ट्वेंटी थ्री को। तो एक साल के अंदर कंपनी के जो शेयर होल्डर्स थे उसको कंपनी ने अपना काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया था, वन सेवेंटी फाइव परसेंट का अच्छा खासा रिटर्न दिया था इन्वेस्टर को जो एक साल से लगे लगातार इसमें बने हुए थे। तो इसमें एक साल के अंदर जो शेयर होल्डर को बहुत अच्छा रिटर्न मिला है। अगर हम 50 डीएमए और 200 डीएमए को देखते हैं तो एट प्रेजेंट जो शेयर है अपने फिफ्टी डीएमए से नीचे लेकिन 200 डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है। जो प्रेजेंट है उसमें जो 50 डीएमए है वो thirty seven point five zero जबकि 200 डीएमए थर्टी पॉइंट वन जीरो है। तो अभी जो शेयर है वो काफ़ी करेक्ट हो चुका है और अपने 50 डीएमए से भी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो मेरा मानना है कि थर्टी फाइव रुपीज़ और थर्टी फोर फिफ्टी पैसे के आसपास इसमें एक नई फ्रेश बाइंग आएगी। और यहाँ पे वॉल्यूम को भी हम देखें तो काफ़ी अच्छी वॉल्यूम यहाँ पे शेयर में दिखाई देती है। और अगर आप इसमें एंट्री करते हैं तो अच्छी आ, सही चांस है इसका यहाँ पे एंट्री करने का और ये आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है आने वाले समय में। shareholding पैटर्न्स को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे promoters, F I I, D I S और पब्लिक का इसमें अच्छा इन्वेस्टमेंट था ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर के हम देखेंगे प्रेजेंट में तो प्रमोटर्स की इसके अंदर जो हिस्सेदारी है वो है 95.39% की प्रमोटर्स की इसमें हिस्सेदारी है ट्वेंटी सितंबर ट्वेंटी थ्री को। एफ आई एस में इसमें है zero point zero nine percent, जो पिछला जून ट्वेंटी थ्री में इसमें zero point zero five percent के इन्वेस्टमेंट था एफ आई एस का, जो बढ़ करके हो गया zero point zero nine percent. F I S ने इसने अपना स्टेक बढ़ाया है। साथ ही डी आई एस जिसमें कि एल आई सी सबसे बड़ा इन्वेस्टर्स है, इसमें वन पॉइंट थ्री फाइव से बढ़ के इसने वन पॉइंट थ्री सिक्स किया है और जो पब्लिक है उसका इसमें इन्वेस्टमेंट है three point one four. Profit loss को अगर देखें हम कंपनी के तो रेवेन्यूज़ को हम देखते हैं यहाँ पर, तो रेवेन्यूज़ की अंदर स्थिति क्या है। जो रेवेन्यूज़ 22 मार्च को fourteen thousand nine eight one crore में था वो बढ़ करके हो गया सेवनटीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी वन। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि इसमें काफ़ी अच्छा रिटर्न जो रेवेन्यू है कंपनी के बढ़ी है। साथ ही इंटरेस्ट और एक्सपेंसेस और फाइनेंशियल प्रॉफिट को हम देखते हैं तो फाइनेंशियल प्रॉफिट जो ट्वेंटी टू मार्च को नेगेटिव में था वो बढ़ करके हो गया सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टीन, यानी प्लस में आ गया है। ना सिर्फ उसने नेगेटिव अमाउंट को ख़त्म किया है बल्कि वो प्रॉफिट में आ गया है।
तो UCO Bank के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा रिटर्न ले सकते हैं और प्रेजेंट में मेरा मानना है कि ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी होगी आपको इस लेवल पे बाइंग करने की। साथ ही आप थर्टी थ्री रुपीज़ एटी फाइव पैसे का एक स्टॉप लॉस लेकर के इसमें नई इन्वेस्टमेंट कर सक-, अ, नई एंट्री कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको उस शेयर के बारे में पूरी जानकारी जरूर ले लेनी चाहिए। साथ ही अगर मैं यहाँ पे इसका आरएसआई देखेंगे तो आरएसआई भी यहाँ पर 50 से नीचे आ चुका है, तो यहाँ पे एक फ्रेश बाइंग डेफिनेटली इसमें बनेगी और आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप उस शेयर के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन लें, तभी उसमें नया फ्रेश इन्वेस्टमेंट कीजिए। यदि आप मेरे चैनल नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching.